हेलो एवरीवन, तो ये सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसमें आपको पता चलेगा कि थोड़ा सा Forever Living के बारे में मैं आपसे शेयर करूंगा और उसके बाद टीएलएफ के बारे में हम शेयर करेंगे कि why FLP with TLF, right? Because market में और भी टीम है तो टीएलएफ ही क्यों, राइट? ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें आपका और जो वाई है वो काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा कि आपको फॉरएवर, तो आप फॉरएवर के बारे में आपको मालूम होगा, राइट? अगर आप यहाँ पे हो तो डेफिनेटली आप Forever Living के साथ एसोसिएटेड हो, राइट? तो फॉरएवर के बारे में भी थोड़ा सा ब्रीफली मैं आपको बताऊंगा, फिर उसके बाद लेके चलेंगे कि जो हमारी टीम है TLF creators, हम काम किस तरीके से करते हैं and how we stand out from other team members. Okay, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे Forever Living products के बारे में। तो थोड़ा सा मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, इसमें से काफ़ी सारे पॉइंट्स आपको मालूम हो, मालूम होंगे, बट कुछ पॉइंट्स डेफिनेटली ऐसे होंगे जो आपको आज पता चलेगा। ओके, तो Forever Living products स्टार्ट हुई थी, एक यूएसए बेस्ड एमएनसी है जो 13 मई 1978 को स्टार्ट हुई थी और ये एक मल्टी बिलियन डॉलर कंपनी है। 45 इयर्स कंप्लीट कर चुकी है, ऑपरेटिंग इन 170 प्लस कंट्रीज, 170 कंट्रीज में Forever Living ऑपरेट करती है। ये प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है। किसी भी कंपनी का कोई ना कोई प्रोडक्ट्स होता है या सर्विसेज होता है, राइट, जो मूव ऑन करता है तो रेवेन्यू जनरेट होता है। सिमिलरली इसी तरीके से Forever Living जो है प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है, एक अच्छा हेल्थ प्रोवाइड करती है, ठीक है। And we are the world leader in aloe vera and bee hive. Best variety है जो कि सबसे आपको मालूम होगा कि 400 वेराइटीज हैं Forever Living के, राइट? बट जो सबसे बेस्ट वेराइटी है that is aloe barbadensis Miller, right? 100% natural and monopoly. अब मोनोपोली मतलब क्या होता है? जस्ट लाइक आपके फिंगरप्रिंट्स, आपके फिंगरप्रिंट्स किसी से मैच नहीं करेंगे, तो इसी तरीके से Forever Living के जो प्रोडक्ट्स हैं उसका कोई कंपटीशन नहीं है, एक मोनोपोली है, राइट? मोनोपोली क्रिएट कर दिया गया है। स्टेबलाइजेशन प्रोसेस जो है हमारा, स्टेबलाइजेशन प्रोसेस वो वर्ल्ड वाइड पेटेंटेड है। जो एलोवेरा जो होता है आपको मालूम होगा कि ये गर्म जलवायु का पौधा है, ओके? तो आसपास का जो भी सराउंडिंग्स होता है, जो भी इन्वायरमेंट होता है, वहां से ये अगर पॉल्यूशन है तो वो पॉल्यूशन को ग्रैब कर लेगा, राइट? तो इसीलिए स्टेबलाइजेशन प्रोसेस, अब एलोवेरा को जैसे ही आप काटते हो, ठीक है, काटने के बाद वो ऑक्सीडाइज होना शुरू हो जाता है, ठीक है। जब ऑक्सीडाइज होता है, अब जो एलो बारबाडेंसिस मिलर है इसके अंदर 100% न्यूट्रिशनल, मेडिसिनल और कॉस्मेटिक प्रॉपर्टी होती है। तो जब आप एलोवेरा को काटते हो तो वो ऑक्सीडाइज होना शुरू हो जाता है। ऑक्सीडाइजेशन का मतलब है कि जो भी उसके अंदर गुण होते हैं, जो भी प्रॉपर्टी होते हैं, वो निकलने लगते हैं, राइट। तो Forever Living ने क्या किया कि एलोवेरा को एक स्टेबलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा उसको तैयार करती है। तो जैसे जो हम एलोवेरा देखते हैं, फ्रेश एलोवेरा, जो आपका गुण उसमें होते हैं, जो मेडिसिनल कॉस्मेटिक प्रॉपर्टीज, वही सेम आपके फॉरएवर के एलोवेरा के बॉटल में होता है, राइट। वर्टिकली इंटीग्रेटेड है ये सब, ये बात आपको आ, समझनी पड़ेगी कि सबसे इंपॉर्टेंट जो है वर्टिकल इंटीग्रेशन। वर्टिकल इंटीग्रेशन का मतलब होता है कि प्लांट से प्रोडक्ट और प्रोडक्ट से कस्टमर। मतलब कि अगर एक आम भाषा में मैं आपको बोलूं तो खेत से लेकर पेट तक की गारंटी Forever Living की है। There are no any third party involve. Forever Living सारे काम खुद करती है, राइट। कैश रिच है, डेट फ्री है, किसी भी तरह का कोई भी कर्ज नहीं है इस कंपनी पे। प्राइवेटली ओन्ड है, नो शेयर होल्डर। 75 प्लस रिजॉर्ट्स हैं Forever Living के खुद के। 6000 प्लस शिप्स हैं जिसके द्वारा प्रोडक्ट्स को डिलीवर किया जाता है सारे कंट्रीज में। फैसिलिटीज की अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हो जो हमारा एलो प्लांटेशंस है वो Dominican Republic and Mission Texas में है, और जो हमारा मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है वो है Phoenix Arizona and Dallas Texas में, ठीक है। और जो डिस्ट्रीब्यूशन फैसिलिटी है वो हमारा है नीदरलैंड में। Okay, world's we are the world's largest grower, manufacturer and distributor of aloe vera, ठीक है। तो ये तो हो गया कि प्रोफाइल मतलब बेस्ट है। अब highest pay out in the industry, मतलब हाईएस्ट पे आउट भी है, राइट। अब एक एलोवेरा जेल का अगर मैं एग्जांपल लूं तो आप देखो एलोवेरा जेल अगर आप एस लेवल पे हो तो ग्यारह सौ बीस का आता है और जीएसटी अगर लगा दो तो बारह सौ चौवन। लेकिन जो बोनस या कमीशन जो कैलकुलेट करती है Forever Living वो बीआरपी पे करती है, और बीआरपी होता है सत्रह सौ साठ, राइट। अब सत्रह सौ साठ तो आपने पे नहीं किया, लेकिन आपको प्रॉफिट मिल रहा है, बोनस मिल रहा है सत्रह सौ साठ पे, राइट। तो प्रोफाइल प्रोफाइल मतलब कि अल्टीमेटली मैं बोलूँ तो Forever Living आपने मतलब बाय चॉइस ज्वाइन कर लिया या कैसे भी ज्वाइन कर लिया, कंपनी बेस्ट है, बैकग्राउंड बेस्ट है, प्रोडक्ट्स बेस्ट है, हाईएस्ट पे आउट है, ठीक है। तो ये हो गया Forever Living के बारे में। कुछ क्लियर हुआ आप लोग को अभी? चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अब नेक्स्ट पॉइंट हम बात करेंगे, थोड़ा सा हम समझ लेते हैं कि Forever Living products एक्चुअली है मतलब किस कॉन्सेप्ट पे काम करती है, राइट। तो ये दो प्लेटफॉर्म का कॉम्बिनेशन है। First is network marketing industry and second is wellness, right. अब NETWORK MARKETING जो है ये फास्टेस्ट ग्रोइंग इंडस्ट्री है। तो अगर आपको किसी को समझाना हो कि मतलब एक लाइन में, एक सेंटेंस में कि NETWORK MARKETING है क्या एक्चुअली में, राइट, तो आप सिंपली ये बोल सकते हो कि देखो जो ट्रेडिशनल बिजनेस होता है, जिस तरीके से ट्रेडिशनल बिजनेस में जो प्रोडक्ट सेल होते हैं, राइट। तो ट्रेडिशनल बिजनेस भी एक मॉडल है प्रोडक्ट्स या सर्विसेज को, मतलब प्रोडक्ट्स को कस्टमर तक पहुंचाने का। सिमिलरली NETWORK MARKETING भी एक मॉडल है प्रोडक्ट्स को कस्टमर तक पहुंचाने का। इसमें क्या होता है कि इसमें बीच के लोग खत्म हो जाते हैं, जो भी national, regional distributor, wholesaler, retailer. तो इसीलिए हम इसे डायरेक्ट सेलिंग भी बोलते हैं और मल्टी लेवल मार्केटिंग भी बोलते हैं, ठीक है। अब wellness industry is one that will never stop growing. Health is and always be one of our greatest concern for us and our family, right. ये वेलनेस इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री है जो ना तो मतलब कभी रुकेगी ही नहीं। हर एक इंसान अच्छा दिखना चाहता है, अच्छा महसूस करना चाहता है। किसी से भी आप पूछ लो, क्या आप कभी बीमार पड़ना चाहोगे? हर एक पर्सन, हर एक इंसान अच्छा दिखना चाहता है और अच्छा महसूस करना चाहता है। तो ये इंडस्ट्री कभी नहीं रुकने वाली है, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया आपको? चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में अब हम आते हैं मेन पॉइंट पे, that is जब हम, हम लोग एसोसिएटेड हैं T L F, uh, F L P से, राइट, फॉरएवर लिविंग से। अब फॉरएवर लिविंग में आपको ग्रो करने के लिए, हमें ग्रो करने के लिए क्या चाहिए? एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट चाहिए, पॉजिटिव सराउंडिंग्स चाहिए, एक लाइक माइंडेड टीम, टीम चाहिए जो एक दूसरे को एनकरेज करे। वो ऑलरेडी आपको मिल गया है टीएलएफ, राइट। चलिए अब बात करते हैं why TLF creators. यहां पे आप ध्यान से समझना, why TLF creators. तो पॉइंट बाय पॉइंट मैं आपको बताता हूं, चलिए देखते हैं। अब why we stand out from the market, right. हमारा सिस्टमेटिक अप्रोच होता है, मतलब कि NETWORK MARKETING जो है आपको मालूम होगा कि ये शुरू से ही कंफ्यूज्ड बिजनेस रहा है, मतलब कि लोग ज्वाइन कर लेते हैं लेकिन पता ही नहीं होता करना क्या है, कैसे क्या करना है, कुछ मालूम नहीं है, राइट। दो सीसी करके बैठे हैं वो। सिस्टमेटिक अप्रोच का मतलब क्या है, मतलब मेरा कहने का मतलब क्या है, we have a backend system, right, we have a backend system, we have a tagging system, मतलब कि जो भी लीड जनरेट होती है उसको हम ट्रैक कर सकते हैं किसकी लीड्स है। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे कोई भी पर्सन या तो फाइव के से स्टार्ट करता है या दो सीसी से। तो हमारा जो है व्हाट्सएप ग्रुप का जो मेन TLF creators का है उसका ग्रुप का एक्सेस मिल जाता है, राइट, और टेन पीएम मास्टरमाइंड सेशन का भी एक्सेस मिल जाता है, ठीक है। पहला स्टेप तो ये हो गया। एंड सेकेंड स्टेप में आपको एक फॉर्म दिया जाता है, जिस भी स्पॉन्सर के साथ आप टीएलएफ में ज्वाइन करते हो वो आपको एक फॉर्म शेयर करते हैं। कौन सा फॉर्म, किस लिए? Request for funnel and training program, right. जब वो आप फॉर्म फिल करते हो तो हम आपका एक यूनिक फनल लिंक बनाते हैं और हम आपको ट्रेनिंग प्रोग्राम का एक्सेस देते हैं, ठीक है। सारा सिस्टमेटिक चल रहा है।
उसके बाद आपको एक्सेस मिलता है, आपको व्हाट्सएप ग्रुप में नोटिफाई कर दिया जाता है, आपको ईमेल पे भी आ, जा, आ जाता है कि आपको एक्सेस मिल चुका है, right. Now you are ready, we create your unique funnel and we give you access to our training system. ये मैंने आपको बताया। Now you are free to build your business with TLF creators, we guide them. Then उसके बाद फिर हम गाइड करते हैं, जिस भी स्पॉन्सर के साथ आप ज्वाइन करते हो वो आपको गाइड करते हैं कि यूट्यूब चैनल क्रिएट कैसे करना है एंड वीडियो कैसे रिकॉर्ड करनी है, राइट, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब ये तो हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में क्या है, लर्निंग, राइट। लर्निंग में मैंने आपको बताया कि आपको एक्सेस मिल जाता है, जैसे ही आप फॉर्म फिलअप करते हो तो आपको एक्सेस मिल जाता है एलएमएस, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, जो कि ऐप बेस्ड है, मतलब मोबाइल में आप ऐप डाउनलोड करके ट्रेनिंग्स इजीली आप ले सकते हो, right. TLF creators training program मैं आपको अगर एक बार एक बार दिखाऊं मैं आपको, तो ये देखिए, ये हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम है, इसका आपको एक्सेस मिल जाता है। आपको मतलब किसी को डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आओ आप मोबाइल में या लैपटॉप से डाउनलोड इंपॉर्टेंट फाइल्स, सबसे इंपॉर्टेंट फाइल्स यहाँ पे हैं, welcome to TLF, your next step. फिर लॉन्चथॉन चलता है, ये हम करते रहते हैं। फिर उसके बाद आप आप आओगे तो forever living products की बिजनेस ट्रेनिंग्स है, right, profile, product training, and उसके बाद product retailing tips, product retail कैसे करें, राइट। उसके बाद फिर आप आओगे business skills training, invite one to one meeting, right, how to plan your day, objection handling, Canva की भी ट्रेनिंग है, यूट्यूब वीडियो आइडियाज है। अब आप खुद सोचो, अब आप खुद सोचो कि क्या अदर टीम जो मार्केट में है, क्या वो सिखाती है कि कैनवा कैनवा पे डिजाइन कैसे करें, थंबनेल कैसे बनाए, यूट्यूब के लिए हेल्प करती है क्या? उनको बस सीसी से मतलब है, राइट, सीसी निकलना चाहिए। अब वहां पे क्या है कि वहां पे आपका पर्सनल ब्रांड बिल्ड नहीं हो रहा, बट टीएलएफ की सबसे बड़ी यूएसपी यही है कि हम आपकी हेल्प करते हैं कि आप अपना ऑनलाइन प्रेजेंस बना पाओ। मतलब जितना ज़्यादा दिखोगे उतना ही ज़्यादा बिकोगे। विजिबिलिटी, जितनी भी ज़्यादा विजिबिलिटी होगी आपका ऑनलाइन प्रेजेंस बढ़ेगा, आपके पर्सनल ब्रांड बिल्ड होंगे, एंड फिर आपको लॉन्ग टर्म में लीड जनरेशन की कोई कमी नहीं है, नहीं होगी, प्रोडक्ट रिटेल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मार्केट में जनरली जो भी मैंने देखा अभी तक क्या करते हैं कि या तो आपको लिस्ट प्रोवाइड कर देंगे कि आपको कॉल करनी है, राइट। अब कॉल करके वहां पे आपका कोई स्किल्स डेवलप नहीं हो रहा है। और अगर आप कंपेयर करो डिजिटल मार्केटर से, राइट, तो डिजिटल मार्केटर जो है वो काफ़ी अच्छे से काम करते हैं। अगर वो इन फ्यूचर डिजिटल मार्केटिंग नहीं भी करते हैं तो वो एक ऐसे ऐसे स्किल सीख जाते हैं ना डिजिटल मार्केटिंग में काम करके कि वो अदर फील्ड में भी जाते हैं तो वहां से वो पैसे बना सकते हैं उस स्किल्स को मोनेटाइज करके, राइट।
चलिए आगे चलते हैं। तो ये तो हो गई लर्निंग की बात। कैनवा ट्रेनिंग में फिर आपको गुड क्वालिटी थंबनेल आप कैनवा से बनाते हो, वो ट्रेनिंग्स भी आपको टीएलएफ प्रोग्राम के अंदर मिल जाएगा। गुड क्वालिटी पोस्टर आप बना सकते हो। यूट्यूब ग्रोथ की भी ट्रेनिंग्स मिलती है, राइट, हम बराबर से देते रहते हैं। यूट्यूब सेटिंग्स, यूट्यूब में सेटिंग्स कैसे करना है चैनल क्रिएट करने के बाद, फिर title, description, tags, info cards, end screens, intro, outro, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। फिर आपका 10 पीएम सेशन में बराबर से हम चैनल रिव्यू भी करते रहते हैं, राइट, क्या मिस्टेक्स कर रहे हो आप, क्या चीज़ें फाइन ट्यून करनी चाहिए। तो ये तो हो गई लर्निंग के बाद, राइट। अब चलते हैं नेक्स्ट में पर्सनल ब्रांड। अब जो मैंने आपको बताया पर्सनल ब्रांड, यूट्यूब जो मेन हमारा मेजर फोकस रहता है यूट्यूब। क्यों? क्योंकि यूट्यूब, यहाँ पे मैंने लिखा है एक सोशल मीडिया। अब सोशल मीडिया जो है, यूट्यूब, क्या यूट्यूब सोशल मीडिया में आता है क्या? क्या लगता है आपको? यूट्यूब सोशल मीडिया में नहीं आता। यूट्यूब एक सर्च इंजन है, second largest search engine Google के बाद, ठीक है। जैसे गूगल पे लोग सर्च करते हैं, उसी तरीके से यूट्यूब पे लोग सर्च करते हैं। सोशल मीडिया पे जस्ट आपको स्क्रॉल करते हैं देखते हैं, वहां पे लर्निंग के पर्पस से सोशल मीडिया आप नहीं खोलते। आप खुद बताओ, आप खुद बताओ, क्या आप फेसबुक, इंस्टाग्राम लर्निंग के पर्पस से खोलते हो क्या, कुछ सीखने के लिए? नहीं ना, बस स्क्रॉल करने के लिए या कुछ ऐसे मतलब देखने के लिए। बट जब आप यूट्यूब ओपन करते हो, कुछ सर्च करते हो, तो डेफिनेटली कुछ सीखने के लिए, राइट, कुछ जानने के लिए आप सर्च करते हो। तो यूट्यूब एक मतलब अगर आप अभी वीडियो बनाओगे तो 10 साल बाद भी लोग सर्च करेंगे ना, तो आपके वीडियो दिखेगी, राइट। तो इसीलिए सबसे बड़ा ये डिजिटल एसेट्स है हमारा यूट्यूब का। तो अगर आपको लॉन्ग टर्म में आप चाहते हो कि मुझे लीड जनरेशन की कोई दिक्कत ना हो, मुझे प्रोडक्ट रिटेल आसानी से हो जाए, कोई प्रॉब्लम ना हो, तो आप यूट्यूब पे काम करना स्टार्ट करो एंड यूट्यूब पे अपना ऑनलाइन प्रेजेंस बनाना स्टार्ट करो, ओके। जब आपका पर्सनल ब्रांड बिल्ड हो जाएगा तब लोग आपसे कनेक्ट करेंगे, लोग आपको ट्रस्ट करेंगे एंड फिर आपको डायरेक्टली मैसेज करेंगे मुझे आपके साथ काम करना है। वो ना तो आपसे पूछेंगे forever living products क्या है और ना ही आपसे पूछेंगे टीएलएफ क्या है, उनको सारी चीज़ें मालूम होती है, ठीक है। वो सिर्फ अगर आपसे वो कनेक्ट कर पाए, देखो हमें नहीं पता कि कौन पर्सन किससे इंस्पायर हो रहा है वीडियो देखकर, राइट। कोई पर्सन मुझसे इंस्पायर हो रहा है, कोई आपसे इंस्पायर हो रहा है, तो हमें कुछ नहीं पता। कोई भी पर्सन आपसे कनेक्ट होकर कनेक्ट हो सकता है, इंस्पायर हो सकता है एंड वो आपको मैसेज करेगा कि मुझे आपके साथ काम करना है, राइट। अब टीएलएफ में ही आप देख लो कितने लोग हैं दूसरी बार, तीसरी बार दो सीसी कर रहे हैं, तो उनको मालूम है वैल्यू क्या है, flp की वैल्यू क्या है, टीएलएफ की वैल्यू क्या है, राइट। चलिए अब आगे चलते हैं। अब यूएसपी की बात करता हूँ, TLF creators की जो यूएसपी है वो क्या है, ओके। तो चलिए one by one one by one हम शेयर करते हैं। इसको मैं फोल्ड कर देता हूँ।
Okay, what is the USP? Automation system. Nobody is doing in the market, in network marketing industry, even outside India, right? कोई इस तरीके से काम ही नहीं कर रहा। अब ऑटोमेशन सिस्टम से मतलब क्या है मेरा, मतलब क्या ऑटोमेशन? प्रेजेंटेशन हमने ऑटोमेट कर दिया, राइट? प्रेजेंटेशन आपको मतलब कोई भी पर्सन आपकी टीम में आते हैं तो आपको टेंशन ही नहीं है, उनको प्लान दिखाना है, ये ऑटोमेट हो गया, यहाँ पे टाइम बच गया आपका। ट्रेनिंग्स आपके डाउन द लाइन कोई भी आएंगे, जितने भी लोग आते जाएंगे, आपको टेंशन ही नहीं है उनको ट्रेनिंग देने की। काफी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं मैं आपको, आपको टेंशन ही नहीं है ट्रेनिंग देने की, उनको बस फॉर्म फिलअप करवाना है, राइट? वो फॉर्म फिल करेंगे, उनके स्पॉन्सर कौन है, कितने से स्टार्ट किया उन्होंने, पाँच हज़ार से, दो सीसी से, उसके बाद फिर हम उनको ट्रेनिंग का एक्सेस दे देंगे, बस वहां पे जाना है एंड ट्रेनिंग्स आपको देखनी है, राइट? एंड जो भी उनके क्वेरीज हैं, टेन पी एम का सेशन होता है एवरी नाइट, वहां पे आके पूछ सकते हैं, जो भी एक्सपीरियंस शेयर करना चाहें कर सकते हैं। तो हमने अपने प्लान को ऑटोमेट कर दिया, राइट? जो आपको टेंशन नहीं है, कोई भी पर्सन आएगा तो उसको प्लान दिखाने की। ट्रेनिंग्स हमने ऑटोमेट कर दिया, आपको टेंशन नहीं है कि जो भी पर्सन आएगा उनको हमें ट्रेनिंग्स देनी है। लीड जनरेशन ऑटोमेट कर दिया हमने, राइट? आप यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हो, डिस्क्रिप्शन में आप बोल रहे हो कि अगर आप इंटरेस्टेड हो तो चेक आउट द लिंक, एक फ्री मास्टर क्लास है, आप उसको देखो, आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से आप अर्निंग कर सकते हो, राइट? इस तरीके से लीड जनरेशन के बाद फिर अब आती है बात इन्विटेशन की। तो इन्विटेशन भी हमने ऑटोमेट कर दिया। हमारे पास कोई लिस्ट नहीं है, हम किसी को कॉल नहीं करते कि इतने बजे वेबिनार है आप अटेंड करो, राइट? लोग हमें कांटेक्ट करते हैं, हम उनको लिंक शेयर कर देते हैं, अपना यूनिक लिंक कि ये वेबिनार का लिंक है, सेवन पी एम पे, सेवन पी एम पे हमारा वेबिनार चलता है, और अगर आपके लिए सुटेबल नहीं है तो आप कल की रिप्ले भी आप देख सकते हो, ठीक है? तो ये चीज़ें हमने ऑटोमेट की। अब आप खुद सोचो इन सारे चीज़ों में कितना टाइम हमारा जाता है, ये टाइम हमारा बच गया, राइट? अब बात आती है फॉलो अप एंड क्लोज। तो फॉलो अप के लिए क्या होता है, यहाँ पे prospect follow up with us. अगर आपका ऑनलाइन प्रेजेंस बन बन, बन गया, राइट, ऑनलाइन प्रेजेंस आपने बना लिया, तो आपको फॉलो अप करने की जरूरत ही नहीं है। कितने सारे मेंबर्स हैं टीएलएफ के जो प्रॉस्पेक्ट फॉलो अप करते हैं उनके साथ, राइट? वो मतलब परेशान हो जाते हैं कि मुझे रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। उसके बाद नो कॉलिंग कॉन्सेप्ट, कोई कॉलिंग का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, राइट, कि कॉल करके फॉलो अप करना है, मैसेज में हो जाता है। बिकॉज देखो हमारे टारगेट ऑडियंस ये है, आपको समझना पड़ेगा कि जो हमारे टारगेट ऑडियंस हैं वो ये हैं कि जो पार्शियली एजुकेटेड हैं, जो फॉरवर्ड लिविंग ज्वाइन करना चाहते हैं, जो इंटरेस्टेड हैं काम करने के लिए। हमारे टारगेट ऑडियंस वो नहीं है जिनके पास हमारे जिनको जिनके पास हमें जाना है और एक घंटा बताना है कि नेटवर्क मार्केटिंग क्या है, फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स क्या है, ये क्या है, राइट।
तो हमारे टारगेट ऑडियंस वो हैं जो एजुकेटेड हैं, पार्शियली एजुकेटेड हैं, बट एक अच्छी टीम ढूंढ रहे हैं, एक डायरेक्शन उनको चाहिए, वो काम हम करते हैं, ठीक है। हम किसी को कन्विंस नहीं करते हैं। अब उसके बाद क्लोज, तो जो भी आ, होती है, we address the query and close the onboarding, right. अब क्लोजिंग आपका मैसेज में भी हो जाएगा, कॉल्स में भी थोड़ा बहुत बात करके क्लोज हो जाते हैं, राइट। एंड देन उसके बाद फिर हम ऑनबोर्ड कर देते हैं, उनकी जो भी है वो स्टार्ट हो जाती है। अब आप देखो, we are providing backend system for free, जो भी हमारे टीएलएफ टीम में आ रहे हैं, राइट। तो बैकएंड सिस्टम उनको फ्री में दिया जाता है, बिकॉज हम कुछ ऑनलाइन टूल्स यूज करते हैं जिस पे मंथली कॉस्ट जाते हैं, राइट। तो वो आपको पे नहीं करना, राइट। तो कोई भी person down the line in future आपके डाउन द लाइन आएंगे, आपकी टीम होगी, तो किसी को ना तो आपको कोई पैसे पे करने हैं ऑनलाइन टूल्स के लिए, राइट, और ना ही आपके डाउनलाइन को। यहाँ तक क्लियर हुआ? ये यूएसपी मैं आपको बता रहा हूँ टीएलएफ की। ओके, चलिए आगे चलते हैं। We only have to increase visibility in the market, right. अब वो कैसे होगा? यूट्यूब के थ्रू। तो चलिए उसके बाद फिर हम गूगल बिजनेस प्रोफाइल भी सेटअप करते हैं कि वहां से कुछ आपके प्रोडक्ट्स रिटेल हो पाए। ये एक लोकल सर्च इंजन होता है, राइट। अगर आपका वेरीफाई हो गया तो आसपास के आपके लो, लोकल में जो भी सर्च करेंगे एंड वहां से उनका आपका नंबर अगर शो हो गया तो वो आपको कॉल करेंगे, मुझे ये प्रोडक्ट चाहिए, राइट। अब अगर आपको कोई कॉल कर रहा है कि मुझे ये प्रोडक्ट चाहिए, इससे इससे बड़ा मोटिवेशन और क्या हो सकता है, राइट। आपको किसी के पास जानी नहीं है प्रोडक्ट बेचने के लिए, राइट। अब बात करते हैं you don't have to train your downlines individually, जो आप, जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है, राइट। अब चलिए एक फॉर्मूला मैं आपको दे देता हूँ। अगर कोई पूछता है कि आ, मतलब कि अगर आपको डिफरेंशिएट करना है, राइट, कि जो अदर टीम्स है मार्केट में एंड जो आपकी टीम है टीएलएफ, उसमें क्या डिफरेंस है, मैं आपके टीएलएफ क्यों ज्वाइन करूं, या लेट्स सपोज आपको बताना है कि आप, आप आपको मेरी टीम क्यों ज्वाइन करनी चाहिए टीएलएफ, राइट। तो we have automation system, right, जो मैंने आपको बताया। आप बोलो कि हमारे पास ऑटोमेशन सिस्टम है। अगर वो पूछते हैं किस तरह का ऑटोमेशन, तो जो मैंने आपको यहाँ पे बताया, आपको यहाँ पे मैंने बताया था, यस राइट, हाँ यूएसपी में ऑटोमेशन सिस्टम किस चीज़ का, plan, trainings, lead generation, invitation, ये सारी चीज़ें। Okay, we have a backend system, हमारा बैकएंड सिस्टम है, राइट। हम सारी चीज़ें ट्रैक करते हैं। कोई भी पर्सन, जैसे आपका यूनिक लिंक बन गया, ठीक है, आपने पाँच हज़ार से किया या दो सीसी से किया, राइट। अगर आपने अभी तक सिर्फ आ, मतलब टीएलएफ में किसी पर्सन के साथ सिर्फ ज्वाइन किया हुआ है, ना तो आपने पाँच हज़ार की बिलिंग की है और ना ही दो सीसी, तो आई हाईली रिकमेंड कि जल्द से जल्द आप जो भी आपके लिए सूटेबल है वो करें एंड आप मेन ग्रुप में आए, राइट। अब जैसे आपका जो फनल लिंक बन जाता है, तो मैं आपको शो करता हूँ।
जैसे जो आपका यूनिक फनल लिंक बन जाता है, अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरा यूनिक फनल है ये, ठीक है। अब इस, इस पे कोई भी जाएगा तो ये लैंडिंग पेज ओपन हो जाएगा। ओके, आपको, आप टेक्निकल नहीं भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको लैंडिंग पेज बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो यूनिक फनल लिंक मिलता है वो ऑलरेडी आपको लैंडिंग पेज बना के दिया जाता है, ठीक है। तो ये हुक है build five main income streams like this. उसके बाद कोई भी पर्सन यहाँ पे आएगा, नेम, ईमेल, व्हाट्सएप डालेगा, जो भी आपके प्रॉस्पेक्ट होंगे, पोटेंशियल प्रॉस्पेक्ट, एंड ये एंटर करने के बाद ओके गेट एक्सेस पे क्लिक करेंगे तो उनको फिर आगे नेक्स्ट, नेक्स्ट ऑनलाइन टूल्स में वो चला जाएगा। एंड वहाँ पे दो ऑप्शन आता है कि एक तो आप सेवन पी एम पे लाइव देख सकते हो और एक रिप्ले आप देख सकते हो, ठीक है। सेवन पी एम पे लाइव देखने के लिए ईमेल पे भी उनको आ जाता है वेबिनार का लिंक, वो वहाँ से देख सकते हैं, राइट। अब बस आज जस्ट आपको फॉलो, फॉलो अप करना है कि अगर आप, अ, सेवन पी एम के लिए सुटेबल नहीं है तो उनको रिप्ले के लिए आप गाइड करो, रिप्ले कैसे देखनी है। फिर उन, उसके बाद फिर उनसे आप मैसेज में फॉलोअप कर सकते हो कि did you watch the webinar, webinar देखा आपने, राइट। अगर कोई भी पर्सन वेबिनार अगर पूरा देख लेता है तो उसके ऑलमोस्ट सारे डाउट्स क्लियर हो जाते हैं, ओके। उसके बाद जो थोड़ी बहुत क्वेरी रहती है उसको एड्रेस करो एंड क्लोज करो, राइट, इस तरीके से। We focus on building personal brand. तो अगर कोई आपसे पूछता है कि टीएलएफ के बारे में डिफरेंशिएट आप करना हो तो आप बोल सकते हो हमारे पास automation सिस्टम है, हमारे पास बैकएंड सिस्टम है, हम फोकस करते हैं पर्सनल ब्रांड बिल्ड करने में, बिकॉज मार्केट में आपके पर्सनल ब्रांड से लोगों को कोई मतलब नहीं है, मार्केट में सिर्फ उनका सीसी ही निकलना चाहिए, ठीक है। आप कितना सीसी दे रहे हो, कैसे दे रहे हो, उनको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। We don't approach customer, we attract buyers, right. तो हम इस, uh, फिलोसफी पे काम करते हैं। हम ये बिलीव नहीं करते हैं कि लोगों को अप्रोच करें और कन्विंस करें, राइट। जो ऑलरेडी, मतलब हमारे टारगेट, हमारा ये होना चाहिए कि जो ऑलरेडी, uh, जो हमारे टारगेट ऑडियंस हैं उन तक हम पहुँचे, राइट, या वो हम तक पहुँच जाए। No calling and convincing concept. तो इस तरीके से आप डिफरेंशिएट कर सकते हो कि why we stand out from the market.